अब सभी का स्वागत है इसका लिंक मिल जाएंगा वो लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से इसके पहले के सभी वीडियो उस देख सकते हैं तो चलिए आज का लेक्टर स्टार्ट करता है आज हमें कैले हैमिल्टन थिरम का फोर्थ प्रॉलेम सॉल करना है तो देखे जो प्रॉलेम आज हमें सॉल करना है वो आपके सामने है कॉशन में क्या लिका है हम पढ़ेंगे कॉशन में लिका है यहाँ पर यह एक A मैटरिक्स दिया है यह A मैटरिक्स का हमें क्यरेक्टरिक्स एक्वेशन त्यार करना है और question में आगे लिका है and hence find the matrix represented by देखिए ये एक polynomial equation दिया है और इसको represent करते हुए एक matrix हमें find out करना है तो चलो हम ये problem solve करेंगे और ये problem solve करने का technique बिलकुल वैसा ही रहेंगा जैसा हमने इसके पहले के problems में use किये थे लेकिन कैले हैमिल्टन ठेरम का कोई भी problem solve करते समय आपको 5 important points की जानकरी होना चाहिए सबसे पहलے है characteristic matrix दूसरा है characteristic polynomial तीसरा है characteristic equation चाहता है characteristic roots और last में है कैले हैमिल्टन ठेरम का statement ये 5 points अगर आपको पता है तो आप कोई भी कैले हैमिल्टन ठेरम का problem काफी आसानी से solve कर सकता वैसे इसके पहले हमने कैले Hamilton theorem के first lecture में ये सभी 5 points की जानकरी आपको दिये थे वो वीडियो आप देख लिजेगा आपका पूरा basic concept clear हो जाएंगा तो चलो वही points का use करके हम ये problem solve करेंगे और सबसे पहले हम ये जो given matrix है ये given matrix यहाँ पे हम लिखेंगे solution हम यहाँ से start कर रहे हम given matrix पहले लिख लेते है given matrix जो है वो है A matrix और इसका order है 3 by 3 इसके elements है that is 2, 1, 1 पहले row में क्या लिखा है देखिए that is 2, 1, 1 then 0, 1, 0 और third row में है that is 1, 1, 2 तो ये है given matrix हम इसका order जो है इसके side में लिख लेते हैं 3 by 3 क्योंकि इसमें 3 rows है और 3 columns है और इसका use करके हमें सबसे पहले characteristic equation त्यार करना है हम सिधा characteristic equation बना लेते हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे its characteristic equation its characteristic equation is हम directly characteristic equation बनाते हैं हमेशा format ऐसा होता है a minus lambda i और यह determinant में रखना है equals to 0 देखिए यह है characteristic equation that is a minus lambda i equals to 0 यह format है a माने given matrix होता है lambda माने कोई scalar quantity है और i माने unit matrix होता है और इसको अगर आप यह matrix का use करके आप अगर directly अगर इसमें रखते हैं तो यह कुछ ऐसा होता है that is हम सिदा लिखेंगे 2 minus lambda then 1 1 then 0 1 minus lambda then 0 then 1 1 और फिर रहेंगा यह 2 minus lambda तो यह देखिए हमने यहाँ पे characteristic equation यहाँ बना रहे है तो यह format का use करके बना रहे है that is a minus lambda i equals to 0 इसका use करके हमने इतना बना लिए और यह पूरा determinant में है अब यह determinant को हमें solve करना है determinant को solve करने के बाद जो polynomial आएंगा वो polynomial को हम characteristic polynomial कहेंगे तो चलो यह determinant को solve करेंगे यह determinant को solve करने के दो तरीके है आप चाहे तो यह determinant को normal way से solve कर सकता है जैसे कोई भी determinant solve होता है लेकिन अगर आपको दूसरे method से solve करना है तो दूसरा मिथड यह है कि इसके लिए एक standard equation आपको consider करना है तो इसको solve करके एक standard equation क्या consider करते हैं वो पहले आप देख लो equation ऐसा लेते है that is lambda cube minus of p lambda square plus of q lambda minus of mod of a देखिए ऐसा एक equation consider किया जाता है यह determinant को solve करके एक standard equation consider किया जाता है वो यह है अब इसमें हमें p q और mod of a का value just put करना है अगर हम इसमें सब put कर लेते हैं तो जो equation बनेंगा जो polynomial बनेंगा वही रहेंगा characteristic polynomial जो इसका solve form रहेंगा तो चलो हम यहाँ पे p q और mod of a यहाँ पे put करेंगे फिलाल यह equation को हम equation number इसको equation number 1 कहेंगे तो चलो देखते है p q और mod of a कैसे निकलता है बिल्कुल वैसे ही हम solve करेंगे जैसा हमने इसके पहले के problem में किये थे तो सबसे पहले हम p find out करेंगे तो p find out करने के लिए p क्या होता है तो sum of diagonals of हमें a matrix ऐसा करना होता है तो हम यहाँ पे लिखेंगे sum of diagonals sum of diagonals of matrix a इसका मतलब a matrix में जो भी diagonal elements है हमें just उसका sum करना होता है यह A matrix है इसके diagonal elements का हमें sum करना है क्या है diagonal elements 2, 1, 2 तो हमें just उसका sum करना है 2 plus 1 plus 2 तो यह कितना आता है यह आता है 5 तो हमें finally p मिल गया और अब हमें q find out करना है तो Q find out करने के लिए क्या rule है Q के लिए हम यहाँ पे लिखाएंगे Q find out करने के लिए That is sum of Minors of देखो क्या लिख रहा है Sum of Minors of Diagonals of A यह सबसे important है Diagonals of A देखे क्या लिखा है Sum of Minors of Diagonals of A इसका मतलब यह है कि यह जो A matrix है यह A matrix के जो Diagonal Elements है देखो यह जो Diagonal Elements है यह Diagonal Elements के Row Column छोड़के जो 4-4 Elements बसते है उनका Determinant लेके आपको Addition करना है तो यह कैसे करेंगे जरदहान से देखिए तो यह सबसे important step है तो हम यहाँ पे 3 यहाँ पे Determinant बनाते है यह First यह Second और थर्ड यह देखे थर्ड हम यहाँ लिखते है तीन Determinant जो है वो हम यहाँ पे बना रहे है अब यह तीनो Determinant में Element क्या लिखना है वो देखिए तो सबसे पहला Determinant जो है यह देखिए यह जो Diagonal Elements है उसमें सबसे पहला Element क्या है तो 2 का Row और Column छोड़ो Row और Column छोड़ने के बाद यह जो 4 Elements बचे है यह 4 Elements आपको यहाँ लिखना है 1, 0, 1, 2 ओके? और अब यह 1 देखिए यह Diagonal Element Second Diagonal Element इसका Row और Column छोड़ो Row और Column छोड़ने के बाद जो 4 Elements बचे है वो हम यहाँ लिखेंगे 2, 1, 1, 2 और अब यह Third Diagonal Element यह Third Diagonal Element का Row और Column छोड़ो तो यह जो 4 Elements बचे है वो हम यहाँ लिखेंगे That is 2, 1, 0, 1 तो देखिए हमने 3 Determinant बना लिए और यह 3 Determinant को अब हमें Solve करके Add करना है तो यह Cross Multiplication करो तो यह हो जाएगा 2 यहाँ पे होंगा 4-1 तो यह हो जाएगा That is 4-1 कितना? 3 Then यह हो जायगा 2-0 तो सिदा सिदा 2 तो यह कितना रहेगा? 3 Plus 2 Plus That is 2 तो यह हो गया 7 तो Finally हमें Q मिल गया Q कितना मिल गया? हमें Q मिल गया 7 तो चलो mod of a find out करेंगे it means a का determinant a का determinant तो हम matrix a को यहाँ पे determinant में लिखेंगे आप चाहें तो determinant को directly calculator में solve कर सकते है, calculator में determinant का option होता है, आप उसका use करके directly solve कर सकते है और अगर आपको manually solve करना है तो वो भी चलेंगा तो यह देखें हम यहाँ पे manually solve करेंगे इसका determinant, तो देखते हैं कि यह क्या आता है तो determinant अगर लेना है, तो सबसे पहले हम 2 से start करेंगे, 2 का row और column चोड़ो, और यह जो 4 elements बचे है, इसमें cross multiplication करो तो यह 2, फिर minus 1 और फिर इसका row और column चोड़ो 4 elements में cross multiplication करेंगे तो 0 और फिर plus 1 और इसका row column चोड़ो, तो यह हो जाएंगा that is minus of 1, तो यह कितना बचेंगा यह बचेंगा 4, यह 0 और यह minus 1, तो 4 minus 1 कितना तो यह हो गया 3, तो mod of a हमें मिल गया 3, determinant को solve करते आना चाहिए, determinant अगर आपको solve करना आता है तो यह काफी आसान हो जाएंगा, तो finally equation number 1 के लिए हमें जो कुछ भी चाहिए, सब कुछ हमने find out कर लिए हमें P, Q और mod of a मिल चुका है, और अब यह सब कुछ equation number 1 में हम put करेंगे तो हम यहाँ पी लिखेंगे equation number 1 employs, equation number 1 complete हो जाएंगा, that is lambda cube minus P का value है 5 lambda square और Q का value है 7 तो plus 7 lambda और mod of a है 3 तो हम यहाँ लिखेंगे 3 equals to 0 तो यह हमने क्या बना लिए, यह हमने characteristic polynomial बना लिए characteristic equation का use करके characteristic polynomial बना लिए यह था characteristic equation हमने यह characteristic equation का use करके, ऐसा हमने standard form बना है, और फिर हमने P, Q और mod of a find out करके, सब कुछ इसमें put कर दिये, तो यह finally characteristic polynomial बन गया और अब हम Calais Hamilton theorem यहाँ पे apply करेंगे, और यह जो पूरा statement है वो in the form of a लिखेंगे तो हम यहाँ लिखेंगे, therefore by Calais Hamilton theorem Calais Hamilton theorem by Calais Hamilton theorem, यह जो statement है यह पूरा in the form of a हमें लिखना है तो हम लिखेंगे, जहाँ जहाँ पे lambda है वहाँ पे हमें a रखना है, तो यह हो जाएंगा a cube minus 5a square plus of 7a minus of, that is 3 equals to 0, तो finally हमने यहाँ पे Calais Hamilton theorem का use कर लिए और lambda के जगा हमने यहाँ पे a लिख दिए यहाँ पे question में verify Calais Hamilton theorem ऐसा लिखा है क्या वो पहले चेक कर लो क्योंकि number of problems में verify Calais Hamilton theorem ऐसा भी लिखा होता है लेकिन यहाँ पे यह देखिए question में ऐसा कुछ भी लिखा हुआ नहीं है इसके पहले already हमने कैसे verify करना उसके उपर video बनाये थे वो video आप देख लिजेगा verify करना आपको आ जाएंगा वैसे अगर यहाँ पे लिखा होता कि verify Calais Hamilton theorem ऐसे में हमें क्या करना होता है ऐसे में हमें यह equation का left hand side में a cube, a square, a यह सब कुछ यहाँ पे put करके हमें equation एक बनाना होता है देन उसको solve करना होता है और उसका जो answer है वो 0 आता है कि नहीं वो हमें check करना होता है एक में हमें indirectly left hand side equals to right hand side है कि नहीं वो verify करना होता है तो इससे Calais Hamilton theorem verify होता है लेकिन फिलाल यहाँ पे वो find out करने की ज़रूत नहीं है question में लिखा है कि find the characteristic equation of the matrix यह matrix का characteristic equation तयार करना था तो वो हमने finally तयार कर लिए characteristic equation और यह characteristic polynomial और यह in the form of A हमने बना लिए और अब हम question को आगे बढ़ाएंगे question में और क्या find out करने के लिखा है तो question में देखिए लिखा है and hence find the matrix represented by यहाँ पे यह एक polynomial equation दिया है काफी लंबा equation है इसका power देखिए A का power 8 है 8 से start हो रहा है 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 काफी लंबा यह equation है तो हमें एक matrix एक find out करना है जो यह polynomial equation को represent करता है तो चलो हम वो solve करना शुरू करता है तो उसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले यह जो polynomial equation है वो हम यहाँ पर लिख लेंगे that is consider यह पूरा equation हम लिखेंगे काफी लंबा equation है तो given polynomial हमने यहाँ पर लिख दिया है और अब हमें इसको solve करना है और इसका एक matrix हमें यहाँ पर तयार करना है इसके धूरू तो यह कैसे बनाएंगे देखिए अगर आप properly check करेंगे तो यह जो पहले 4 elements है 1, 2, 3, 4 इसका coefficient देखो और यह जो last time हमारा Kelly Hamilton theorem का equation आया था इसका coefficient देखो बिल्कु सेम है यह देखो 1-5, 7-3 तो यहाँ पर 1-5, 7-3 तो हम एक काम कर सकते है हम इसको यह form में लेके आ सकते है कैसे हमें काम करेंगे यह 4 में से A to the power 5 common ले लेंगे अगर आप A to the power 5 common लेंगे तो यहाँ A to the power 8 में से A to the power 5 common निकल गया तो यह बनेंगा A cube minus of यह हो जाएंगा 5A square plus of 7A और minus of 3 ऐसा हो जाएंगा हमने यह 4 terms में से common ले लिए कौन से 4 terms हम उसको यहाँ पर अंडरलाइन कर लेते हैं देखिए हमने यह 4 terms में से common ले लिए बाकी के जो remaining terms है वो हमें यहाँ equation में as it is लिखना है plus A to the power 4 minus 5A cube plus of 8A square minus of 2A plus I यहाँ पर जो I लिखा है I का क्या मतलब है I माइने unit matrix होता है या बोलो identity matrix तो यह हमने common ले लिए और common लेने के बाद यह जो आया है अब इसका क्या करेंगे तो देखो यह जो bracket है यह bracket आप इसके साथ compare करो यह बिल्कुल सेम है ऐसे में हम इसके जगा 0 लिख सकते है इसका value 0 लिख सकते है यह value इसका 0 हो जाएंगा from equation यह equation हमें काम करेंगे इसको हम equation number इसको हम equation number 2 कहेंगे इसके पहले already equation number 1 हुआ था तो हम इसको equation number 2 कहेंगे तो यहाँ पे हमने इसके जगा 0 लिख दिये from equation number 2 तो यह 0 होने के बज़े से क्या हुआ यह हो गया 8a square minus of 2a plus of i और यहाँ पे हम लिख देंगे that is from equation from equation कुन सा equation number 2 से हमने वो 0 लिख दिये इसके जगा 0 आ गया तो यह term 0 हो गया और अब यह जो terms बची है इसको फिर से हम यह form में convert करेंगे कैसे convert करेंगे तो इसके लिए एक काम करेंगे इसका coefficient क्या है देखो 1 minus 5 7 और minus 3 यहाँ पे 1 minus 5 लेकिन यहाँ 7 नहीं है तो यहाँ 7 लेके आना पड़ेंगा और यहाँ पे minus 3 ऐसा कुछ लाना पड़ेंगा तो यह कैसे लाएंगे जरा ध्यान से देखिए तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पे पहले कुछ adjustment कर लेते हैं तो देखो adjustment करेंगे तो क्या होंगा 8 to the power 4 as it is है minus 5a cube ठीक है यह as it is रखो यह जो 8a square है इसको हम लिखेंगे that is plus 7a square plus a square हम इसको ऐसा लिखेंगे ठीक है ताकि यह 8 हो जाएं और यह जो minus 2a है हम इसको लिखेंगे that is minus of 3a plus of a ऐसा लिखेंगे plus of i देखो हमने यहाँ पे adjustment कर रहे है ठीक है और अब हम common ले लेंगे हम यहाँ पे कितने terms में से common लेंगे देखो यहाँ पे यह यह देखो यह terms और यह एक term यह इतने में से a common ले लो यह term और यह term में से a common ले लो तो फिर देखते हैं क्या बचेंगा तो अब यहाँ पे common लेने के बाद यहाँ पे क्या बचेंगा a common ले लिए तो यह हो जाएंगा a to the power 3 यहाँ पे a common चला गया तो minus 5a square यहाँ पे a common चला गया तो यह बना 7a और यहाँ से a common चला गया तो minus of 3 और जो terms बची है वो हमें लिखना है a square बचा है तो हम लिखेंगे plus of a square यह a बचा है plus a plus of i देखो इतना बचा है ठीक है हमने adjustment बिल्कुल सही किये यहाँ पे adjustment करने के बाद common लेने में आसानी होती है देखो minus 3a plus a that is minus of 2a होता है इसकी साथ compare करो तो इसका value क्या है देखो इसका value right hand side में हमें दिख रहा है 0 है इसका मतलब हम इसके जगा 0 लिख सकते हैं और अगर यह 0 हो गया तो finally यह पूरा term 0 हो जाएंगा और जो बचेंगा वो हमें लिखना है क्या बचेंगा a square plus a plus i सिर्फ इतना बचा है हम यहाँ पे लिख सकते है from again from equation 2 हम equation number 2 से ऐसा लिख सकते हैं उसके जगा हमने 0 लिख दिये तो finally यहाँ तक हमने extend कर लिए और अभी यहाँ पे कुछ common होगरे नहीं लेके आ सकते हैं हमने यहाँ दो बार common लिए क्योंकि यहाँ पे a का power 8 था a का power 4 था तो common लेना आसान हो गया और यह form में हमने ला लिए लेकिन यहाँ पे common नहीं हो सकता क्योंकि a square है a का power सिर्फ 2 है जबकि यहाँ a का power 3 चाहिए तो common नहीं हो सकता तो अब हम क्या करेंगे अब इसको solve करेंगे अब यहाँ पे a square है इसका क्या मतलब है a square मतलब a into a होता है तो हमें यहाँ पे a matrix को दो बार लिखना है it means यहाँ matrix multiplication करना है then plus a plus a माने यहाँ पे फिर से a matrix लिखना है और plus i i माने identity matrix that is unit matrix तो वो हमें यहाँ लिखना है तो चलो अब हम यहाँ पे लिखते हैं तो सबसे पहले a square माने a into a तो यह हो गया 211 और यह 112 010 again 211 010 112 देखिए हमने a into a ऐसा लिख दिये यहाँ पे भी plus यहाँ पे a matrix that is 211 010 then 112 और फिर 100 that is 00 just a minute 100 010 और फिर 001 तो यह हमने unit matrix लिख दिये तो finally हमने क्या किये a square माने a into a होता है तो यह a into a plus a plus i i माने unit matrix identity matrix और इसका order यहाँ पे 3 by 3 हो जाएंगा वो इसलिए क्योंकि इसके पहले यहाँ पे a का matrix भी 3 by 3 है तो हमें इसका matrix भी 3 by 3 लिखना है और अब हमें सबसे पहले यह दोनों matrix का multiplication करना है तो चलो देखते है multiplication करने के बाद यह क्या होता है और multiplication करने के बाद फिर हमें addition करना है तो solve करने के लिए यहाँ से हम continue करेंगे ठीक है और यहाँ से देखिए दोनों matrix का यहाँ पर multiplication करना है तो row into column करना है तो देखो हम आपको सिर्फ पहला row बता देते हैं क्योंकि बाकी तो फिर solve करना आसान हो जाएंगा तो row into column तो यह 2 into 2 यह 4, then 1 into 0 तो यह 0, then 1 into 1 तो यह हो गया 1, तो यह क्या होंगा 4 plus 1 that is 5, तो पहला element हो जाएंगा, ठीक है पहला element हो गया 5, then next यहाँ पर first row into second column करेंगे तो देखेंगे क्या होंगा row into column में, तो यह हो गया 2 plus 1 plus 1, ठीक है, यह 2 into 1 then 1 into 1, 1 into 1 इस तरह से, तो यह कितना हो जाएंगा यह हो जाएंगा 4, ठीक है और next element भी जो है, बिल्कुल same next element भी 4 हो जाएंगा, ठीक है ओके, क्योंकि यहाँ पर 2 into 1, 2, okay plus 1 into 0, 0 plus 1 into 2, तो यह हो गया 2, 2 plus 2, 4, इसलिए हमने लिख दिये 4, तो यह 5, 4, 4 है तो last जो row है, उसमें 4, 4, 5 ऐसा हो जाएंगा, और बीच का जो row है, वो तो बिल्कुल वही का वही रहेंगा, बीच का row that is 1, 0, 1, sorry बीच का row क्या है, 0, 1, 0 है तो हम लेखेंगे 0, 1, 0, चलो बीच का row चेक कर लेते हैं, that is second row into, यहाँ पर column हमें करना है, second row into सभी column को करना है, तो 0 into 2, that is 0, 1 into 0, that is 0, और 0, तो यह सिर्फ 1 आएंगा तो इस तरह से यहाँ पर आप matrix multiplication कर सकते हैं, तो दोनों matrix को हमने multiply करके ऐसा बना दिये और अब हम बाकी के जो matrix है, वो हम SEDS रखते हैं, यह दोनों, और फिर हमें addition करना है 2, 1, 1, 0, 1, 0 और फिर, that is 1, 1, 2, ऐसा, और last जो matrix है, जो की identity matrix है, 1, 0, 0 0, 1, 0 और 0, 0, 1, ओके और अब यह तीनों matrix का हमें addition करना है, तो देखते हैं, तीनों matrix का addition क्या होगा, तो यहाँ पर 5, 2, 1, तो यह हो जाएंगा, 8, 4, 1, that is 5, 8, 5, 5, then last में 5, 5, 8 हो जाएंगा, और बीच में रहेंगा 0, और यह सभी element 0 है, और last में भी 0, 1, 1, 1, 1, 1, तो यह हो जाएंगा 3, तो इस तरह से यह हमने matrix find out कर लिए, और यह matrix का order भी क्या है, इसका order भी 3 by 3 है, तो finally question में जैसा कहा था, कि hence find the matrix represented by this polynomial, तो यह polynomial को represent करते हुए, हमने यह matrix बना लिए और problem जो है, वो यही पे complete हो गया, उमीद करते हैं कि यह problem आपको समझ माया होगा, यह था Kelly Hamilton theorem का problem number 4, इसके पहले जो हमने इसके 3 problems लिए थे, वो भी आपको study कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले videos में हम इसके और भी number of problems cover करेंगे, ताकि इसके अच्छी कासी practice हो जाए, इसके पहले के सभी problems और सभी topics study करने के लिए, आज के वीडियो के description में जाएए, वहाँ पे आपको इसके पहले के सभी topics के playlist का link मिल जाएगा, वो link पे click करके आप आसानी से इसके पहले के सभी videos देख सकते हैं, आपको अगर आज का video पसंद आया है, तो आप इसे like करिए, अपने friends से जिनको इसकी जरूत है, आप उनके साथ इसको share करिए, कुछ doubts है, तो आप हमें comment section में पूछ सकते हैं, और आपने अगर अभी भी अगर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप इसे सब्सक्राइब करिए, ताकि इसी तरह के useful videos आपको हमेशा मिलते रहें, तो मिलते हैं next video में, thank you very much